नमस्कार दोस्तों, Bharat Ek Soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, उत्तर प्रदेश की राजनीति में अब बहुत जल्दी जल्दी बहुत कुछ बदलाव देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि चुनाव एकदम नजदीक आ चुके हैं। अब सबकी निगाहें टिकी हुई हैं कि कौन सी पार्टी किस प्रत्याशी को कहां से उत्तर प्रदेश में उतारने जा रही है। तो आज हम तीन लोकसभा सीटों की बात करने जा रहे हैं जहां से समाजवादी पार्टी किसे टिकट दे सकती है। वो नाम अब धीरे-धीरे सामने आने लगे हैं, संकेत मिलने लगे हैं, उन्हीं नामों पर हम चर्चा करेंगे। और इन तीन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। तो कितनी तगड़ी फाइट है, कितनी टफ फाइट है और मुकाबला कितना दिलचस्प होने वाला है, ये हम आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे। और इन तीन लोकसभा सीटों पर जातीय समीकरण क्या है और कौन सी जाति किसको जिताती आई है, कितना ज्यादा यहां पर पिछले चुनाव में प्रभाव देखने को मिला है, इन सब बातों पर आज हम चर्चा करेंगे, विश्लेषण करेंगे। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं संत कबीर नगर की। देखिए, चलिए तीन सीटें कौन-कौन सी हैं जिसके बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं उसके बारे में आपको बता दें। पहली है संत कबीर नगर, दूसरी है श्रावस्ती, तीसरी है घोसी। और इन तीनों सीटों पर एनडीए ने, भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है। तो सबसे पहले संत कबीर नगर की बात कर लेते हैं दोस्तों। यहां से समाजवादी पार्टी भीष्म शंकर तिवारी उर्फ कुशल तिवारी को टिकट देने जा रही है, ऐसी बातें निकलकर सामने आ रही हैं। संकेत मिलने शुरू हो गए हैं कि भीष्म शंकर तिवारी उर्फ कुशल तिवारी यहां से समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। कौन है ये, इनके बारे में भी हम आपको बताने जा रहे हैं। कुशल तिवारी के बारे में, बाहुबली और पूर्व मंत्री हरिशंकर तिवारी के बड़े बेटे हैं भीष्म शंकर तिवारी उर्फ कुशल तिवारी। 2009 में यहां पर पहला लोकसभा चुनाव हुआ था, संत कबीर नगर में पहला लोकसभा चुनाव हुआ था और बहुजन समाज पार्टी की तरफ से भीष्म शंकर उर्फ कौशल तिवारी ने चुनाव लड़ा था और जीत दर्ज की थी। 2009 की बात हम बता रहे हैं दोस्तों, संत कबीर नगर में 2009 में पहला लोकसभा चुनाव हुआ था। भीष्म शंकर तिवारी ने शरद त्रिपाठी को मात दी थी। लेकिन साल 2014 आता है दोस्तों, साल 2014 का लोकसभा चुनाव आता है, इसमें बीजेपी के शरद त्रिपाठी ने पिछली हार का बदला लिया और एक बार फिर भीष्म शंकर तिवारी को यहां से हार, हार मिली और शरद त्रिपाठी को यहां से जीत मिली। यानी कि 2014 में बीजेपी ने कौशल तिवारी को यहां से हरा दिया। तो ये हम आपको बता रहे हैं। और बीजेपी की तरफ से यहां पर किसको प्रत्याशी बनाया गया है संत कबीर नगर से, बीजेपी की तरफ से प्रवीण निषाद को यहां पर प्रत्याशी बनाया गया है, जो कि संजय निषाद के बेटे हैं प्रवीण निषाद। 2019 के लोकसभा चुनाव की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो शरद त्रिपाठी का टिकट काटकर प्रवीण कुमार निषाद को यहां से प्रत्याशी बनाया था, मैदान में उतारा था भारतीय जनता पार्टी ने। और शरद त्रिपाठी और बीजेपी विधायक की जूता मारने वाली जो खबर निकलकर सामने आई थी, जूता मारने के बाद वो चर्चा में आए थे और उसके बाद से ही उनकी छवि खराब हो गई थी और बीजेपी ने यहां से अपने सहयोगी दल निषाद पार्टी के प्रवीण निषाद को मैदान में उतारा था। प्रवीण निषाद इससे पहले 2018 में सपा के टिकट पर 2018 में गोरखपुर का लोकसभा का उपचुनाव जीत चुके हैं और अपनी यहां पर ताकत दिखा चुके हैं। और संत कबीर नगर के नाम पर बने जिला और लोकसभा संत कबीर नगर का चुनाव का परिणाम जातीय समीकरण के आधार पर तय होता है दोस्तों। तो जातीय समीकरण यहां पर क्या है वो भी हम आपको जल्दी से बता देते हैं। 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके मुताबिक ये आंकड़ा हम आपको बता रहे हैं। संत कबीर नगर की आबादी तकरीबन तकरीबन 17 लाख बताई जा रही है और इसमें 78 फीसदी आबादी जो है वो सामान्य वर्ग की है। 22 प्रतिशत आबादी जो है वो अनुसूचित जाति के लोग यहां पर रहते हैं। और अगर धर्म के आधार पर हम देखें दोस्तों तो यहां पर छिहत्तर प्रतिशत आबादी हिंदुओं की है और तकरीबन 24 प्रतिशत आबादी मुस्लिम आबादी यहां पर है। पांच विधानसभा क्षेत्र आते हैं संत कबीर नगर में, आलापुर, मेहंदावल, खलीलाबाद और धनघटा और खजनी, ये पांच विधानसभा सीटें आती हैं इस लोकसभा सीट में। तो ये तो बात हो गई दोस्तों संत कबीर नगर की। अब बात कर लेते हैं घोसी में कौन प्रत्याशी हो सकता है समाजवादी पार्टी की तरफ से। तो यहां पर नाम निकल कर आ रहा है राजीव राय का। जी हां, राजीव राय को टिकट मिल सकता है और अंदर खाने से जो खबर आ रही है दोस्तों कि राजीव राय का नाम यहां से फाइनल हो गया है घोसी लोकसभा सीट से। राजीव राय ने मऊ जिले से 2014 में सपा के टिकट पर अपने राजनीतिक का आ, करियर की शुरुआत की थी और राजीव राय की कर्मभूमि दोस्तों बेंगलुरु रही है, लेकिन वो पूर्वांचल के रहने वाले हैं। राजीव राय ने पूरे पूर्वांचल में akhilesh yadav के साथ रथ यात्रा भी निकाली थी और हर वर्ग को अपने पक्ष में मोड़ा भी था और यही था, इसी का नतीजा था कि 2012 में पूर्ण बहुमत से सरकार बनी थी akhilesh yadav की उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की। तो एक बार फिर से राजीव राय का नाम चर्चाओं में है दोस्तों कि राजीव राय को समाजवादी पार्टी टिकट दे सकती है। वहीं एनडीए की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो ओम प्रकाश राजभर के बेटे हैं अरविंद राजभर, जिनको टिकट दिया जा रहा है और यूपी के कैबिनेट मंत्री हैं ओम प्रकाश राजभर, जिन्होंने साफ कर दिया है कि घोसी लोकसभा सीट से चुनाव जो है वो सुभाषपा चुनाव लड़ेगी और अरविंद राजभर को टिकट दिया जा रहा है। तो ओपी राजभर के बेटे अरविंद राजभर जिनको टिकट दिया जा रहा है, अरविंद राजभर जिन्हें पहली बार लोकसभा चुनाव में टिकट दिया गया है, लड़वाया जा रहा है। 2014 के लोकसभा चुनाव में पहली बार बीजेपी ने इस सीट पर अपनी जीत दर्ज की थी, यानी कि पहली बार घोसी में कमल खिला था। उसके बाद 2019 आता है दोस्तों, तो 2019 में बीजेपी हार गई थी और बीएसपी को घोसी से जीत मिली थी और इस बार फिर से मुकाबला बेहद दिलचस्प होता दिखाई दे रहा है।
जातीय समीकरण की अगर हम घोसी की बात करते हैं तो दोस्तों, तो यहां पर बीस लाख पचपन हजार तकरीबन तकरीबन इतने वोटर्स हैं और तकरीबन 16 लाख वोटों में अकेले करीब 9 लाख वोट दलित और मुस्लिम यादव के हैं। तो ये पूरा समीकरण बनता है। दलित, राजपूत, मुस्लिम, भूमिहार, मौर्य, यादव और प्रजापति वोटर जो हैं वो निर्णायक भूमिका में देखे जाते हैं दोस्तों। घोसी सीट पर सबसे ज्यादा जनसंख्या दलित समाज की है दोस्तों। तो ये पूरा समीकरण घोसी लोकसभा सीट पर बनता दिखाई दे रहा है। तो अरविंद राजभर और राजीव राय यहां पर लड़ते दिखाई देंगे, वर्सेस लड़ाई देखने को मिलेगी अरविंद राजभर और वर्सेस राजीव राय के बीच में। कितनी तगड़ी फाइट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। श्रावस्ती, श्रावस्ती की बात करते हैं, तीसरी और आखिरी सीट की हम बात करते हैं। यहां से समाजवादी पार्टी किसको टिकट दे सकती है? यहां से दो नाम सामने आ रहे हैं। एक नाम चल रहा है जेबा रिजवान का, दूसरा नाम चल रहा है मसूद आलम का। तो ये दो नाम हमारे सामने आए हैं, इनमें से किसको टिकट मिलता है ये देखने वाली बात होगी। लेकिन मसूद आलम लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी पिछले काफी दिनों से कर रहे हैं और लगातार मीडिया में यह भी बात कर रहे हैं कि अगर उन पर पार्टी ने भरोसा जताया तो वो तन मन धन के साथ यहां की जनता के लिए विकास करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। वहीं जेबा रिजवान की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो बाहुबली और पूर्व सांसद रिजवान जहीर की बेटी हैं जेबा रिजवान। तुलसीपुर विधानसभा क्षेत्र से दो बार विधानसभा का चुनाव भी लड़ चुकी हैं। सपा की राष्ट्रीय सचिव महिला सभा की भी रह चुकी हैं, महिला सभा की राष्ट्रीय सचिव भी रह चुकी हैं और अब इनका नाम चल रहा है। तो दो नाम हमारे सामने है कि समाजवादी पार्टी इनको टिकट दे सकती है। भारतीय जनता पार्टी ने मजबूत प्रत्याशी यहां से उतारा है साकेत मिश्र को। साकेत मिश्र को यहां से बीजेपी की तरफ से टिकट दिया गया है। साकेत मिश्र कौन है दोस्तों? राम जन्मभूमि निर्माण समिति के अध्यक्ष और पूर्व में पीएम प्रधान पीएम के प्रधान सचिव रहे हैं। नृपेंद्र मिश्र उनके बेटे हैं साकेत मिश्र। साकेत बीते पांच साल से श्रावस्ती में सक्रिय हैं, विदेशों में भी रह के आए हैं, काफी दिनों तक विदेशों में काम भी किया है और काफी पढ़े लिखे नेताओं में इनकी गिनती होती है। बीजेपी ने उनको टिकट देकर दोस्तों मंडल के चारों संसदीय सीटों पर समीकरण साधने की कोशिश की है और एक मैसेज देने की कोशिश की है। योगी सरकार ने उन्हें पूर्वांचल विकास बोर्ड का सलाहकार बनाया था, उसके बाद एमएलसी बना दिया गया। तो ये है साकेत मिश्र जो कि यहां से ताल ठोकते हुए दिखाई दे रहे हैं श्रावस्ती में। जातीय समीकरण की बात करें तो श्रावस्ती में करीब 20 प्रतिशत मुसलमान हैं, 15 प्रतिशत के करीब यादव हैं। इसके अलावा 20 प्रतिशत कुर्मी, 10 प्रतिशत से ज्यादा दलित वोटर हैं, सबसे ज्यादा ब्राह्मण हैं यहां पर 30 प्रतिशत के करीब यहां पर ब्राह्मण वोटर्स हैं। ऐसे में ब्राह्मण वोटर जिधर जाता है दोस्तों वो उनकी जीत पक्की बताई जाती है। श्रावस्ती सीट पर क्षत्रिय पांच प्रतिशत के करीब बताया जा रहा है। तो ये तीनों लोकसभा सीटों का हाल हम आपको बता रहे हैं। संत कबीर नगर, श्रावस्ती और घोसी, यहां पर कौन कितना मजबूती के साथ चुनाव लड़ता है, कौन कितना यहां पर आ, टक्कर दे पाता है, ये देखना बहुत दिलचस्प है। लेकिन यहां पर समाजवादी पार्टी की तरफ से तीनों सीटों पर कौन-कौन प्रत्याशी हो सकता है, इसके बारे में हम आपको जानकारी दे रहे हैं दोस्तों। बहुत शुक्रिया।